Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र, मैं आपको बता दूं, BA 1st Semester में है, उनके लिए हम Political Science जिसे बोलते हैं हम राजनीतिक विज्ञान, उस पेपर में हम बात करेंगे उदारवादियों के राजनीतिक उद्देश्यों के बारे में। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है और जब भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो ये शॉर्ट में पूछा जाता है। आप हमारे नोट्स को भी डाउनलोड कर पाएंगे। नोट्स का मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं वहां जाके, या फिर आप प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो को हम देख सकते हैं। वीडियो में मैंने सारी डाल रखी है, आप Political Science है, सोशोलॉजी से, b.sc (1st Semester) की सारी वीडियो डाल रखी है अलग अलग, आप जाके वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। या फिर आप हमारे BA By Paper Hacker YouTube channel को सब्सक्राइब कर लो, जहां आपको केवल बीए की वीडियो मिलेंगी और बहुत अच्छी तरीके से आपको सारे मेंशन कराए गए। तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। मैं आपको शॉर्ट में समझा देता हूँ, ये क्वेश्चन बस यहाँ से लेकर बस इतना लिख दोगे तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे। देखो क्या बोला गया है, यह बोला है उदारवादियों के राजनीतिक सिद्धांत क्या थे। तो उदारवादी के जो राजनीतिक सिद्धांत थे उनके बारे में डिस्कस करेंगे। आपको पता है 1885 से लेकर 1905 तक के उदार राष्ट्रवाद का योग कहा जाता है। मतलब ये बोला जाता है जो उदार उदार राष्ट्रवाद का योग आपसे कहां तक कहा जाता है, तो आपको 1885 से लेकर 1905 तक का जो इतनी सन थी ना, इतने जो के बीच का जो टाइम था उसको हम उदारवाद राष्ट्रवाद युग कहा जाता है, मतलब टाइम कहा जाता है, युग को काल भी कह सकते हैं। और इस काल को या फिर इस युग को कांग्रेस को अंग्रेजों की न्यायप्रियता में विश्वास था। मतलब क्या था, कांग्रेस को क्या था कि अंग्रेज जो न्याय करते थे, ठीक है, उस पर विश्वास था कि उन्होंने जो न्याय न्याय किया है वो सही किया है, तो न्याय जो प्रियता है उसमें विश्वास था, ये बोला गया। और साथ ही साथ उन्होंने कहा इसीलिए प्रारंभिक जो कांग्रेस का जो मार्ग वैधानिक ही रहा। तो जो पहले जो कांग्रेस थी उसका जो मार्ग था वो वैधानिक रहा, कोई उसमें बदलाव नहीं किया गया, ना उन्होंने किया। और यहाँ गया उदार राष्ट्रवादों ने, जो उदार राष्ट्रवाद ने <clears throat> उन्होंने ऐसा समय ऐसे समय में राजनीतिक संघर्ष चलाया। और उन्होंने क्या किया उस समय में, क्या किया, राजनीतिक संघर्ष चलाया, जब समाज के एक बड़े तबके में राजनीतिक कह सकते हैं ना, राजनीतिक चेतना पहुंची, कह सकते हैं पहुंची तक ना थी। मतलब ये कह सकते हैं, इसको कहने का मतलब ये था कि राष्ट्रवादियों ने उस समय राजनीतिक संघर्ष चलाया था जब तक जब समाज की एक बड़े तबके में राजनीतिक चेतना पहुंची ही नहीं थी। और कह रहा है उन उदारवादियों ने भारतीय राजनीति को एक नया मोड़ दिया। तो उन उदारवादियों ने क्या कहा, भारतीय जो राजनीति थी उसको एक नया मोड़ दे दिया, भाई अंग्रेजों के खिलाफ खड़ा होने के लिए कुछ ना कुछ उन्होंने कर दिया। उसके बाद में क्या हुआ, देश में एक नई राजनीतिक चेतना जगाई और देश में एक नई जागृत कह सकते हैं जो राजनीतिक चेतना है, राजनीति मतलब राजनीति के प्रति एक चेतना जगाई। और बुद्धि और बुद्धिजीव कह सकते हैं जीवनियों जो होते हैं, बुद्धिजीवियों एवं मध्यम वर्गीय लोगों को उनके सम्मुख हितों में प्रति सचेत किया। मतलब उनके जो हित हैं, कौन कौन से आपके हित हैं कि आप जो कह सकते हैं जो बुद्धिजीवी लोग थे, ठीक है, और उनके मध्य वर्ग, उनके लोग रहते थे, उनके बीच में क्या हुआ कि समाह कह सकते हैं उन्होंने सिंपल ऐसे बोल सकते हैं कि तो उन्होंने सामूहिक हितों में, सामूहिक हित के प्रति चेतना जगाई कि आप ऐसे कर रहे हो तो ऐसे हो सकता है, आपको इतना लाभ हो सकता है, मतलब कुछ ना कुछ उन्होंने उनके प्रति चेतना जगाई कि भाई आप जागरूक बनो, जागरूकता के लिए। और उन्होंने उदारवादियों के राजनीतिक उद्देश्य निम्नलिखित थे। अब जो उदारवादी थे उनके राजनीतिक उद्देश्य क्या क्या थे, हम उद्देश्यों के बारे में हमसे डिस्कस कर रहा है, लेकिन वही हमने ऊपर थोड़ा सा ये सोच रखा कि कांग्रेस पहले थी तो वो अंग्रेजों को न्याय का विश्वास करती थी और उन्होंने प्रथम की जो कांग्रेस थी वो वैधानिक थी, मतलब उन्होंने कोई बदलाव नहीं किया। उसके बाद में उदारवादी थे, उन्होंने राजनीतिक संघर्ष किया, राजनीतिक संघर्ष करने के बाद में उन्होंने लोगों के प्रति उन्होंने विश्वास दिलाया कि हम ऐसे करेंगे तो ऐसा हो सकता है। तो कुछ ऐसी चीजें हमको डिस्कस करनी है। आप देखो यहाँ उद्देश्यों की बात करने वाले हैं। देखो, उपनिवेशवाद की आर्थिक अवधारणा व उनके चरित्र को जनता के सामने उजागर करना, मतलब जो जो उपनिवेशवाद है, ठीक है, उनके आर्थिक अवधारणा और उनके चरित्र को जनता के सामने जागरूक करना, ये उनका उद्देश्य था उदारवादियों का। और दूसरा उद्देश्य था कि भारत को ब्रिटिश उपनिषेध का दर्जा दिलाने की मांग करना, कि भारत को क्या करो, उपनिषेध का दर्जा दिलाओ भाई, ये बोला गया, ये ब्रिटिश से बोला गया। और ये था उनका उदारवादियों का राजनीतिक उद्देश्य था। और साथ ही साथ था कि जनता को राजनीतिक कला का प्रशिक्षण देना, कि जनता को क्या करो, राजनीतिक कलाओं के बारे में सिखाओ, ठीक है, उनको प्रशिक्षण दो। साथ ही साथ बोला गया कि भारतीय जनता को लोकतंत्र और धर्मनिरपेक्षता और कह सकते हैं जो नागरिक स्वतंत्रता के लिए संघर्ष के लिए प्रेरित करना। मतलब उन्होंने यह भी कहा कि उन्हें उद्देश्य क्या था उनका कि जनता, जो भारत की जनता है उसके लोकतंत्र और धर्मनिरपेक्षता, साथ ही साथ नागरिक स्वतंत्रता के लिए, मतलब स्वतंत्र होने के लिए संघर्ष करो, प्रेरित करना कि भाई संघर्ष करने के लिए प्रेरित, मतलब कि आंदोलन करने के लिए संघर्ष करो कि भाई कुछ हो जाए, हम स्वतंत्र हो जाए, ऐसे संघर्ष करो, इनके लिए प्रेरित करना, मतलब उकसाना, ऐसे कह सकते हैं। और भारत के लिए स्वशासन की मांग करना, तो भारत के लिए स्वशासन की मांग करना भी उनका उद्देश्य था। तो ये पांच उद्देश्य को आप याद कर लीजिएगा, बस इतना ही आपको याद करना है, कुछ ज्यादा खास याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और आज सभी छात्रों से कहना चाहूंगा, Paper Hacker को हमने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, दोस्तों को शेयर कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करना है। मिलते हैं नेक्स्ट, तब तक के लिए बाय बाय।